नमस्कार और पुनः स्वागत है आप सभी का निशुल्क आईएएस के अपनी इस ऑनलाइन सीरीज़ में, जहाँ पर हम प्रतिदिन अपने शब्दकोश का ज्ञानवर्धन करते हैं। और जो पांच शब्द मैंने शब्दकोश से आप लोगों के लिए लिए हैं वह है अक्षुण, अखिल, अखिलेश, अखलाक और अगारू। अखलाक मूलतः ये हिंदी का शब्द नहीं है, अरबी या फारसी किसी एक भाषा का ये शब्द है और मुस्लिम वर्ग में ही इस नाम का नामकरण आपको मिलेगा। चूँकि अखलाक शब्द हम सबका बहुत परिचित शब्द है, इसलिए मैंने इसको अपने शब्दकोश की शब्दावली में लिया है, अन्यथा इसकी आवश्यकता नहीं थी। तो पहले इसी का अर्थ ले लेते हैं, आज इसी से प्रारंभ करते हैं एक क्रम को तोड़ते हुए। और अखलाक शब्द का अर्थ होता है शिष्टता अथवा सदाचार। शिष्टता अथवा सदाचार। मैं आपके प्रति किस प्रकार का सम्मान अपनी भाव भंगिमा से दिखाता हूँ, शिष्टता और सदाचार, और मैं किस प्रकार की क्रिया करता हूँ आपके सम्मान को लेकर, सदाचार। शिष्टता अथवा सदाचार, ये भारत में जो पंथ निरपेक्षता सेकुलरिज्म का शब्द लिया गया है, वह संभवतः इस बात की अंतरपट के पीछे, अंतरपट हमने पढ़ा था ना पर्दे के लिए, हिंदी में जो शब्द है वह अंतरपट प्रयोग में लिया जाता है। तो अंतरपट के पीछे किस प्रकार का आचरण किया जाता है कि जो भारत का बहुसंख्यक वर्ग है, जिसकी जनसंख्या लगभग अस्सी प्रतिशत है, और अखलाक जिस पशु का मांस खा रहा था उस पशु को यह बहुसंख्यक वर्ग माँ के रूप में पूजता और मानता है। और यह क्रम सदियों से चला आ रहा है, जब से संस्कृति का विकास और स्थापना हुई है तब से भारतीय संस्कृति का केंद्र गौ, गौ माता या गौवंशी रहा है। तो केवल एक संप्रदाय विशेष को चढ़ाने के लिए हम केवल गाय का मीट खाएंगे और पूरे भारत पर उस पर उत्पात मचा जाएगा। तो अखलाक शब्द बहुत अच्छी तरह से परिचित है, इसलिए अखलाक शब्द को मैंने अपनी शब्दावली में डाला था। आगे आने वाले वीडियोस के लेक्चर में पंथ निरपेक्षता के भ्रम में या मायाजाल में भारत की सहिष्णुता और भारत की विविधता को किस प्रकार से हानि पहुंची है, हम उसका विश्लेषण करने वाले हैं। तो अखलाक का अर्थ होता है शिष्टता अथवा सदाचार। इंग्लिश में इसको बोलते हैं डेकोरम या प्रीवेजरेंस। अब पहला शब्द लेते हैं और पहला शब्द है अक्षुण, अर्थात अखंडित या अपराजित। अखंडित जिसको खंडित न किया हुआ है, अर्थात जो टूटा नहीं है और अपना संपूर्ण आकार या अपना संपूर्ण स्वरूप अपने उत्पन्नता के समय से, जब से वो उत्पन्न अस्तित्व में आया है तब से बनाए हुए है, तो उसको बोलते हैं अखंडित। भारत कभी अखंडित हुआ करता था, अभी तो बहुत खंडित हो गया है। मैंने आपको बताया था कई देश पूर्वी ईरान से लेकर अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बर्मा, भूटान, नेपाल, तिब्बत, Myanmar, Indonesia, Thailand, Malaysia, यहाँ तक पूरी भारतीय संस्कृति का एक प्रवाह था, जिसमें भारत को एक जम्बू द्वीप के रूप से या आर्यवर्त के रूप से जाना अथवा माना जाता था। उसे हम अखंडित संरचना कहते थे। आज जो वर्तमान में हमारे पास भारत है वह खंडित संरचना है मूलतः। हालांकि हम भारत को खंडित नहीं मान सकते हैं, सारे देशों की अपनी संपन्नता और संप्रभुता उन्होंने स्वयं से भी स्थापित करी और भारत सरकार ने उनको मान्यता भी दी है। सांस्कृतिक आदान प्रदान के स्तर पर हम वहाँ पे संपर्क अपने और अपने संदेश और संबंध बनाए हुए हैं। लेकिन फिर भी जो भारत का परम वैभव देखते हैं प्राचीन काल से, वो कहते हैं कि भारत अब खंडित हो चुका है। और ये केवल और केवल इस कारण से हुआ है कि जो सहिष्णुता का पाठ धर्मनिरपेक्षता के चक्कर में हमको पढ़ाया गया है और जो समय समय पर हमने क्रिया की प्रतिक्रिया नहीं दी है, उसके परिणाम स्वरूप मुस्लिम वर्ग की जनसंख्या बढ़ती गई, हिंदू या तो शांत रहा या उसने अपनी जनसंख्या को कम करा और उस कारण से आने वाले समय के साथ साथ भारत खंडित होता चला गया। जिस भूभाग पे जिसका वर्चस्व बनता चला गया वो वहाँ से टूटता चला गया। अखंडित, अपराजित, अक्षुण्ण। दूसरा शब्द आता है अखिल, अर्थात संपूर्ण, ऑल और टोटल। अखिल भारतीय सम्मेलन अर्थात पूरे भारत को बुलाकर एक सम्मेलन आयोजित किया गया। अखिल भारतीय परिषद, अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद, अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद अर्थात भारत के जितने भी अखाड़े उनकी एक परिषद, पूरे भारत के अखाड़ों का प्रतिनिधित्व। अखिल संपूर्ण ऑल। अखिलेश ईश्वर सबका स्वामी। अखिलेश का अर्थ होता है ईश्वर जो सबका स्वामी है, इंग्लिश में गॉड। और स्वामी अर्थात तो स्वामी क्या करता है, संरक्षण देने का कार्य करता है। स्वामी मूलतः आपको संरक्षण देने का कार्य करता है, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक, इसलिए प्रोटेक्टर ऑफ एवरीथिंग स्वामी। अखलाक हम देख चुके हैं। और अगारू, अगारू का शब्द है अगर का पेड़ अर्थात चंदन, सैंडलवुड ट्री। अगारू का यहाँ पे तात्पर्य आता है चंदन से। तो ये थे आज के अपने पांच शब्द। आशा करता हूँ आपको इस शब्दकोश की श्रृंखला पसंद आ रही होगी, मनोरंजन के आधार पर भी और सूचना के आधार पर और ज्ञान संवर्धन और संवर्धन के आधार पर भी। यदि किसी प्रकार का फिर भी कोई प्रश्न है तो आप मुझे मैसेज बॉक्स में लिखकर टाइप करके उसको दे सकते हैं और मैं उसका प्रति उत्तर या न्यायोचित उत्तर देने का प्रयास करूंगा। तो अभी के लिए जय हिंद और वंदे मातरम। भारत का स्वतंत्रता दिवस आ रहा है। प्रधानमंत्री और भारत सरकार ने हम लोगों से आह्वान करा है कि तेरह से पंद्रह अगस्त के मध्य हम तिरंगा अपने अपने घरों पर फहराएं। तो मेरा भी आप सबसे आग्रह है कि इस क्षण को एक अखिल भारतीय क्षण, अखिल भारतीय क्षण बनाने में ना चूके। तो तेरह अगस्त से पंद्रह अगस्त तक अपने घरों पे ध्वजारोहण या झंडा फहराएं। उसके लिए धन्यवाद आप सभी का देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।